हेलो एवरीवन, आज हम production एंड operations management का Lecture 29 डिस्कस करने जा रहे हैं। स्टार्ट करने से पहले एक डिस्क्लेमर कि इसका कंटेंट आपके virtual university के हैंडआउट्स, वीडियो लेक्चर्स और प्रेजेंटेशन स्लाइड्स को रिव्यू करने के बाद बनाया गया है। इसमें अपना रिसर्च वर्क भी ऐड किया गया है। ये इस लेक्चर का कंटेंट है, आप पॉज करके भी देख सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक से, जिसका नाम है Aggregate Planning. इसमें वर्ड प्लानिंग को पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो प्लानिंग को urdu में मनसूबाबंदी कहते हैं, ठीक है। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। ये अज्यूम करते हैं कि हम मैन्युफैक्चरिंग साइड पे हैं और हम लैपटॉप्स बनाते हैं, ठीक है। और हमारी कंपनी को एक ऑर्डर मिला हुआ है छः हज़ार लैपटॉप बनाने का, ठीक है। अब उसके लिए ऑब्वियसली मैंने कुछ ना कुछ प्लानिंग करना होगी, ठीक है। लेकिन ये भी ज़हन में रखना है कि ये प्लानिंग ज़रूरी नहीं है कि मैं सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग साइड के लिए कर रहा हूँ, तो मेरी कंपनी कोई सर्विस साइड की भी हो सकती है। फ़र्ज़ करें मेरी कंपनी है जो कि कोविड नाइन्टीन के टेस्ट करती है और मेरे पास कोई और कंपनी ऑर्डर लेके आई हुई है कि उसके एम्प्लॉयज़ हैं मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों में और वो छः हज़ार की तादाद में है और उनके मैंने कोविड नाइन्टीन के टेस्ट करने हैं, तो अगर मैं उनके वो टेस्ट कर रहा हूँ तो वो सर्विसेज साइड पे आ जाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैंने कोई ना कोई प्लानिंग करना होगी, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज दोनों के लिए ये प्लानिंग हो सकती है। अब प्लानिंग हमारे पास तीन डिफरेंट टाइप्स की है, ठीक है। एक हमारे पास शॉर्ट रेंज है, दूसरी हमारे पास इंटरमीडिएट रेंज है और तीसरी हमारे पास लॉन्ग रेंज है। नेक्स्ट इनको डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले हमारे पास है शॉर्ट रेंज। तो ये कम मुद्दत की जो प्लानिंग होती है उसको रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। मतलब वो प्लानिंग जो कि मैं कह रहा हूँ कि जी आज के दिन के लिए करनी है हमने, या कल के दिन के लिए करनी है, हफ्ते के लिए करनी है, आ, महीने के लिए करनी है, या दो महीने से कम टाइम के लिए जो प्लानिंग होगी वो शॉर्ट रेंज में आएगी, ठीक है। इसमें ज़्यादातर ऑपरेशनल प्लानिंग होती है, मतलब इस तरह की कि अगर मैंने आ, हमारे एग्जांपल में छः हज़ार लैपटॉप अगर बनाने हैं तो मैं किसी वर्कर को कह रहा हूँ कि आपने इन मशीन्स पर काम करना है, या वर्कर से अगर मैं कहता हूँ कि आपने इतना रॉ मटेरियल इन मशीन्स में डालना है, ठीक है। रॉ मटेरियल हमारे इस केस में क्या होगा, रबर होगा, प्लास्टिक होगा, स्टील होगी, ठीक है। तो इस तरह की मनसूबाबंदी अगर हो रही है तो वो शॉर्ट रेंज में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आगे जी हमारे पास है इंटरमीडिएट रेंज प्लानिंग। तो ये वो प्लानिंग है जो कि आने वाले दो माह से लेकर बारह माह के लिए की जाती है, ठीक है। अगर तो कोई प्लानिंग मैं आने वाले तीन माह के लिए कर रहा हूँ तो वो भी इंटरमीडिएट रेंज में आएगी। अगर मैं कोई प्लानिंग आने वाले ग्यारह माह के लिए कर रहा हूँ तो वो भी इंटरमीडिएट रेंज में आएगी। तो कम से कम दो महीने, ज़्यादा से ज़्यादा बारह महीनों के लिए अगर मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ तो वो इंटरमीडिएट रेंज में आएगी। हमारे इस लैपटॉप वाले एग्जांपल में अगर छः हज़ार हमारे पास लैपटॉप हमने बनाने हैं और मैं ये प्लानिंग करता हूँ, ये मनसूबाबंदी करता हूँ कि मैं पहले क्वार्टर में इतने लैपटॉप बना रहा हूँ, दूसरे में इतने, तीसरे में इतने और चौथे में इतने, मतलब कुल ये छः हज़ार लैपटॉप बना रहा हूँ अगर मैं इसका सम कर लूँ, ठीक है। और हर क्वार्टर जो है तीन मंथ्स को रिप्रेजेंट करता है, तो ये टोटल चार क्वार्टर हैं तो ये बारह महीने बन गए, ठीक है।
तो ये मैंने मंसूबा बनाया है कि मैं बारह महीनों में इस डिवीज़न के साथ लैपटॉप्स बना रहा हूँ, तो ये बारह महीनों की प्लानिंग थी, तो ये इंटरमीडिएट रेंज प्लानिंग में आएगी। या अगर मैं ये प्लान कर लेता हूँ कि जी पहले क्वार्टर में मैं तीन हज़ार लैपटॉप बनाऊंगा, दूसरे क्वार्टर में मैं तीन हज़ार लैपटॉप बनाऊंगा, तो ये कुल छः हज़ार लैपटॉप मैंने बना ली है और कितनी मुदत में मैंने बना ली है, छः माह के अंदर, ठीक है। तो ये आपकी छः माह भी अगेन इसी इंटरमीडिएट रेंज में फॉल करता है। तो ये आने वाले वक्त के लिए मैं जो प्लान कर रहा हूँ, लेकिन उसकी प्लानिंग का टाइम फ्रेम जो है वो इस मुदत के दरमियान फॉल करना चाहिए, तो वो इंटरमीडिएट रेंज कहलाएगी, ठीक है। लेकिन इसमें ये भी ज़रूरी है कि सिर्फ ये नहीं प्लान करना कि इतनी मुदत में इतनी सर्विसेज या इतनी प्रोडक्ट्स में प्रोड्यूस कर रहा हूँ, इसमें ये कुछ मनसूबाबंदी भी होती है और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अब अगर मैंने छः हज़ार लैपटॉप बनाने हैं तो मैंने ये भी तो प्लान करना है कि इसके लिए मुझे कितने वर्कर्स रिक्वायर्ड होंगे, कितने एम्प्लॉयज़ रिक्वायर्ड होंगे, ठीक है। तो इसकी प्लानिंग करना, या फिर इन्वेंट्री लेवल मैंने क्या मैनेज करना है। इन्वेंट्री पर ऑल्दो कि हमारे पास आगे बड़ा डिटेल में टॉपिक आएगा, लेकिन आपको हाई लेवल बता दूं कि रॉ मटेरियल्स जो हम लेते हैं, ठीक है, आ, किसी भी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है, या वो प्रोडक्ट्स जो कि हमने बना लिए हैं लेकिन वो अभी बिके नहीं हैं, हमारी फैक्ट्री या वेयर हाउस में पड़े हैं, तो वो इन्वेंट्री कहलाई जाती है, ठीक है। तो उनके क्या लेवल्स मेंटेन रखने हैं, ठीक है। तो अगर रॉ मटेरियल है हमारे केस में प्लास्टिक, रबर या स्टील इस्तेमाल हो रही है, तो उनके कितनी कितने लेवल में हमने अपनी फैक्ट्री के अंदर रखने हैं, कितने हमने वेयर हाउस के अंदर रखने हैं, तो ये इसकी मनसूबाबंदी करना। या फिर रेगुलर या ओवर टाइम production करनी है। रेगुलर का मतलब ये है कि अगर आपकी फैक्ट्री की टाइमिंग फ़र्ज़ करें सुबह नौ से शाम छः बजे तक है, तो वो रेगुलर टाइम है उसका। तो ये प्लान करना कि ये जो छः हज़ार मैं बना रहा हूँ, ये आने वाले इतने माह के लिए हम नौ से छः के दरमियान ही काम करके बनाएंगे या फिर ओवर टाइम करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि हम नौ से छः अगर लगातार इतने टाइम के लिए काम कर रहे होंगे तो तब भी नहीं बना पाएंगे, तो फिर बेहतर ये है कि हम ओवर टाइम कर लें। फिर आप ये प्लान करते हैं कि जी हमें शायद एक घंटा दो घंटा ओवर टाइम करना पड़े, एम्प्लॉयज़ को नौ से छः नहीं नौ से आठ काम करना पड़े, ठीक है। तो ये प्लान करना। या फिर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप देखते हैं कि अगर ओवर टाइम भी मैं दो तीन घंटे कर लूँ तब भी ये छः हज़ार का फ़िगर नहीं बना पाऊँगा मैं, तो वहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आपको किसी और फैक्ट्री की हेल्प लेना पड़े। अब वो फैक्ट्री की हेल्प आप ऐसे लोगे कि उसमें आप सब कॉन्ट्रैक्टिंग कर लोगे, या तो आपके किसी फैमिली मेम्बर की होगी या किसी दोस्त की होगी या किसी और जानने वाले की होगी, या अगर आप जानते नहीं भी हो लेकिन आप समझते हो कि ये ऑर्डर छः हज़ार का आप नहीं पूरा कर पाओगे इस टाइम फ्रेम के अंदर, तो बेहतर ये है कि आपको ये लग रहा है कि पाँच हज़ार में पूरे कर पाऊँगा, हज़ार फिर भी रह जाना है, ठीक है, तो हज़ार जो है वो आप किसी और ऐसी फैक्ट्री को दे देते हो जो कि आप समझते हो कि वो उसी क्वालिटी की प्रोडक्ट्स बनाएगी जो कि आप बनाते हो। लेकिन ये बात आप आगे उस कस्टमर को नहीं बताते, उसको तो छः हज़ार लैपटॉप से मतलब है और वो उसी क्वालिटी के हों जिसका उसने रिक्वेस्ट की हुई है। तो आप किसी और कंपनी से सब कॉन्ट्रैक्ट करके वो आप वो कस्टमर की डिमांड पूरी करने के लिए बनाते हो। लेकिन उसमें बात हो रही है कैपेसिटी आपके पास नहीं है, ठीक है। कैपेसिटी जब भी वर्ड आएगा तो इसका मतलब ये है कि आपके पास ना वर्कर्स इतने हैं, ठीक है, ना आपके पास मशीन्स इतनी हैं, ठीक है, ना आपके पास जगह इतनी है। तो अगर आपके पास ये चीज़ें पूरी नहीं हो रही और मजबूरन फिर आपको सब कॉन्ट्रैक्टिंग करना पड़ रही है, ठीक है, किसी और से बनवाना पड़ रही है, लेकिन अल्टीमेटली कस्टमर को तो उसका मकसद पूरा करके दे रहे हैं, आप छः हज़ार उसको बना के दे रहे हैं, ठीक है। तो ये प्लानिंग करना कि मुझे सब कॉन्ट्रैक्टिंग करनी है नहीं करनी, ठीक है, तो ये भी इसमें आता है। बैक ऑर्डर्स, अगर आप कस्टमर से आ, की डिमांड आ गई ये छः हज़ार ऑर्डर्स की और आप उसको बताते हैं कि मैं आपको ये तीन माह के अंदर तो सारी नहीं दे पाऊँगा, आपको मैं आ, तीन माह के अंदर इतने दे पाऊँगा, ठीक है, अगले तीन माह के अंदर इतने दे पाऊँगा, तो ये वाले जो ऑर्डर्स हैं ना, ये बाद वाले, ठीक है, ये सारे बैक ऑर्डर्स कहलाए जाएंगे, ठीक है। क्या आपने कस्टमर को तोड़ के बता दिया कि मैं कुछ आपको इस क्वार्टर के अंदर पूरे करके दे रहा हूँ और कुछ अगले क्वार्टर में, तो जो आने वाली मुदत के जो बाद में आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दी हैं वो बैक ऑर्डर्स कहलाए जाएंगे, ठीक है। तो ये इस टाइप के फैसले इस इंटरमीडिएट रेंज की प्लानिंग के अंदर हो रहे होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं आगे हमारे पास है लॉन्ग रेंज प्लानिंग। तो ये वो प्लानिंग है जो कि लॉन्ग यानी लंबे अरसे के लिए की जाती है। तो वो प्लानिंग जो कि बारह महीने से ज़्यादा की मुदत के लिए की जा रही है वो लॉन्ग रेंज के अंदर आएगी। तो अगर मैं कुछ प्लान कर रहा हूँ आने वाले तेरह माह के लिए, पंद्रह माह के लिए, अठारह माह के लिए या दो साल के लिए या फिर तीन साल के लिए, तो वो लॉन्ग रेंज के अंदर आएगी। ये ज़्यादातर स्ट्रेटेजिक लेवल की प्लानिंग होती है जो कि सीनियर मैनेजमेंट यानी हायर मैनेजमेंट करती है। ये प्लानिंग जो है इंटरमीडिएट रेंज ये मिडिल मैनेजमेंट करती है, और जो शॉर्ट रेंज प्लानिंग है ये ज़्यादातर मिडिल मैनेजमेंट से जो लोअर रैंक के लोग होते हैं, मतलब सुपरवाइजर्स हो गए, टीम लीडर्स हो गए, एग्जीक्यूटिव्स हो गए, वो करते हैं। तो हम डिस्कस कर रहे थे लॉन्ग रेंज की प्लानिंग को। तो इसमें इस तरह की मनसूबाबंदी होती है कि अगर आपने अपनी फैक्ट्री में प्रोडक्ट्स या सर्विसेज प्रोड्यूस करनी है और आपको उसके लिए मशीन्स ख़रीदनी है तो कितनी मशीन्स ख़रीदनी है, ये अगर आपने कोई प्लान करना है तो वो लॉन्ग रेंज के अंदर आएगा। या फिर आपको फैक्ट्री कहाँ पर चाहिए और किस साइज़ की चाहिए, ठीक है, ये प्लान करना, ये भी लॉन्ग रेंज के अंदर आता है। तो ये हमारे पास तीन डिफरेंट टाइप की प्लानिंग थी, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि Aggregate Planning की डेफिनेशन क्या है। अच्छा, इन सब डिस्कशंस के बाद अब हम ज़रा बेहतर तरीके से Aggregate Planning की डेफिनेशन को समझ सकते हैं। तो it is defined as intermediate range capacity planning. Intermediate range में हमने ये डिस्कस किया था, ठीक है, और कैपेसिटी प्लानिंग में हमने ये तमाम एरियाज और एट्रीब्यूट्स को डिस्कस किया था, ठीक है। तो जब हम ये डिस्कशन कर रहे थे तो हम Aggregate Planning को डिस्कस कर रहे थे, ठीक हो गया। इसको अगर और सिंप्लीफाई करें तो ये कहता है कि how we are going to optimally utilize our resources in order to meet the demand, ठीक है। अब हमारे केस में डिमांड क्या थी? डिमांड कस्टमर की ये थी कि उसको छः हज़ार लैपटॉप चाहिए थे, ठीक है। हमने ये छः हज़ार लैपटॉप की डिमांड मीट करनी थी, ठीक है। आ, तो मीट किस तरह से करनी है कि आपने उसको वही छः हज़ार की क्वांटिटी पूरी करके देनी है जो क्वालिटी कमिट की गई है उसी क्वालिटी के लैपटॉप्स बना के देने, उस टाइम फ्रेम में देने जिसमें वो कस्टमर ने आपसे डिमांड की है, और उस कीमत में देने जो कि आपकी तय हुई है, ठीक है। तो ये तो एक पार्ट हो गया Aggregate Planning का। दूसरा पार्ट कैपेसिटी वाला था, तो वो ये कह रहा है कि ऑप्टिमली आपने यूटिलाइज करना अपने रिसोर्सेज को, ठीक है, बेहतरीन तरीके से आपने अपने रिसोर्सेज को यूज़ करना है। रिसोर्सेज में क्या आते हैं? आपके वर्कर्स आते हैं, आपकी मशीन्स आती हैं, ठीक है, आपकी वो जगह आती है जहाँ पर आप काम कर रहे हैं, फैक्ट्री हो सकती है, आपकी स्पेस हो सकती है, ठीक है, और लास्टली आप कम से कम पैसों में ये बना के दें, तो ये बेहतरीन तरीके से यूटिलाइजेशन होती है रिसोर्सेज की, ठीक है। तो ये कैपेसिटी प्लानिंग में आ जाता है, ठीक है, और ये जो है सारा काम जो है मैं दो माह से लेकर बारह माह की मुद्दत के अंदर कर रहा हूँ, तो ये Aggregate Planning कहलाई जाती है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं जी। तो और next topic is aggregate planning inputs and outputs. ये भी एक आसान टॉपिक है, टेक्स्ट को देख के परेशान नहीं होना। स्टार्ट करते हैं। तो अच्छी Aggregate Planning के लिए, ठीक है, ज़रूरी है कि आपको कुछ मालूमात पहले से ही पता हो, ठीक है। तो ये वो पांच मालूमात हैं, ये अगर एज एन इनपुट आपको पहले से ही पता होंगी तो आप एक अच्छी Aggregate Planning कर पाएंगे, इसके अगेंस्ट आप अच्छी आउटपुट्स प्रोड्यूस कर पाएंगे और आप बेहतर तरीके से डिमांड्स को मीट कर पाएंगे, ठीक है। इन पांचों इनपुट्स को बिजनेस प्लान भी कहा जाता है। एक एक करके आप डिस्कस करते हैं। First one is demand forecast. तो demand forecast as an input क्यों ज़रूरी है अच्छी Aggregate Planning के लिए? तो फ़र्ज़ करें आपकी कंपनी है जो कि आइसक्रीम्स प्रोड्यूस करती है, आइसक्रीम्स बनाती है, तो आपको अगर डिमांड फोरकास्ट के ज़रिए पहले ही बता दिया जाए कि आने वाले साल में यानी आने वाले बारह माह में आपकी आइसक्रीम्स की जो डिमांड है वो तकरीबन पाँच लाख होगी, ठीक है, और ये भी बता दिया जाए कि पाँच लाख का मतलब ऐसे होगा कि तीन लाख तीस हज़ार जो है वो गर्मियों में डिमांड होगी और बाकी मौसमों में एक लाख सत्तर हज़ार होगी, तो कुल मिला के पाँच लाख होगी। तो एक अच्छी इन्फॉर्मेशन अगर आपको as an input as a demand forecast पहले से पता लग रही है, क्योंकि Aggregate Planning में आप क्या कर रहे होते हैं, आप जिस तरह हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि आपने वर्कर्स को कितना इस्तेमाल करना है, कितना हायर करना है, अपनी इन्वेंट्री को जो रॉ मटेरियल है वो कितने रखने हैं, ठीक है। तो अगर आपको पहले से पता होगा कि फॉर इंस्टेंस गर्मियों में डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जानी है तो शायद आपको आइसक्रीम ज़्यादा बनानी पड़ रही हो, ज़्यादा आइसक्रीम्स प्रोड्यूस करने का मतलब ये है कि ज़्यादा रॉ मटेरियल इस्तेमाल होगा, ज़्यादा लोग चाहिए होंगे आपको, तो फिर आप उस हिसाब से आने वाले उन बारह माह की फिर प्लानिंग कर रहे होगे, ठीक है। तो ये तो एज एन एक इनपुट काउंट हो गया। फिर कंपनी की पॉलिसीज़ होती हैं, हर कंपनी की डिफरेंट पॉलिसीज़ होती हैं, ठीक है। फ़र्ज़ करें एक कंपनी है जो जो ये पॉलिसी रखती है कि हम सब कॉन्ट्रैक्टिंग अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि सब कॉन्ट्रैक्टिंग का मतलब ये है कि आप अपनी ही कंपनी का वो काम जो कि आप किसी भी वजह से पूरा नहीं कर पा रहे, आप किसी और कंपनी को दे देते हैं ताकि वो आपके लिए वो पूरा करके दे दे और फिर आप कस्टमर को वो तमाम की तमाम प्रोडक्ट्स जो है प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो कंपनी की पॉलिसी है कि वो भरोसा नहीं रखती किसी और कंपनी पर, वो चाहती है कि सब कुछ हम खुद ही करें, या फिर वो कंपनी कहती है कि हम ओवर टाइम नहीं करेंगे, आपने जो भी बनाना होगा रेगुलर टाइम में बनाना होगा, ओवर टाइम की पॉलिसी हम अलाउ नहीं करते। या फिर कोई मटेरियल की पॉलिसी हो कि जी मटेरियल जो है, जो रॉ मटेरियल है वो आप अपनी वेयर हाउस में या फैक्ट्री के अंदर दो महीने से ज़्यादा टाइम का नहीं रख सकते, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे जो है, या फिर इकोनॉमिक की पॉलिसी हो सकती है कि जी आप बैंक से कर्जा नहीं ले सकते, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप्स की पॉलिसीज़ होती हैं, पॉइंट्स होते हैं, कुछ डूज एंड डोंट्स होते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, उनका आपको पहले से पता होना ज़रूरी है ताकि वो भी प्लानिंग का हिस्सा हो। ऐसा ना हो कि आप कुछ ऐसा प्लान कर रहे हो जो कि आपकी कंपनी की पॉलिसी के अगेंस्ट हो, उससे कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हो, ठीक है। तीसरा हमारे पास है स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स। तो फ़र्ज़ करें आपकी कंपनी का स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है कि आपने हाईएस्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करनी है, तो उसका भी प्लानिंग के अंदर शामिल होना आपको पता होना ज़रूरी है ताकि आपका फोकस सिर्फ क्वांटिटी पे ना रहे, मिकदार पे ना रहे, आप क्वालिटी पर भी फोकस कर रहे हो कि अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज दे रहे हो, ठीक है। आ, इसके बाद हमारे पास है फाइनेंशियल कॉन्स्ट्रेंट्स। तो अगर आपको पहले से ही पता हो कि आपके पास पैसों की पोजीशन क्या होगी, क्या आपको मसले मसाइल आते हैं अमूमन, ठीक है, आ, साल के इस हिस्से में आपके पास पैसे कम होते हैं, इस हिस्से में ज़्यादा होते हैं, ठीक है, आपको बैंक्स कर्ज़ा नहीं देंगे, ठीक है, या आपके पास पैसों की ये पोजीशन होगी, तो उस हिसाब से फिर आप प्लानिंग करते हैं कि रॉ मटेरियल मैंने इस टाइम पे इतना लेना होगा, इस टाइम पे कम बंदे हायर करने होंगे ताकि तनख्वाह कम देनी पड़े। तो आपको फाइनेंशियल पोजीशंस का भी अगर आपको या कंस्ट्रेंट्स का पहले से ही पता हो तो एज एन इनपुट ये भी आपको Aggregate Planning में हेल्प कर सकती है। Last one is capacity constraints. तो अगर फ़र्ज़ करें आपको पहले से ही पता हो कि आपके पास मशीन्स कितनी हैं और उन मशीन्स की आउटपुट जो कैपेसिटी है वो क्या है। फ़र्ज़ करें आपको ये पता पहले से ही है कि आपके पास जो मशीन्स हैं वो दिन में सौ प्रोडक्ट्स पर डे प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है। तो ये एक अच्छी मालूमात अगर आपको पहले से ही पता है, आपको Aggregate Planning में शामिल करेंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि शायद आपको सब कॉन्ट्रैक्टिंग करनी ही नहीं करनी, आपको ओवर टाइम करना ही नहीं करना, ठीक है, या आपको बैक ऑर्डर्स में जाना ही नहीं जाना, ठीक है। तो ये तमाम एज एन इनपुट आपको हेल्प कर रहे होते हैं। इसके बाद हमारे पास हैं Aggregate Planning के आउटपुट्स। तो ये वही आउटपुट्स हैं जिनको हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था जब हम टॉपिक स्टडी कर रहे थे इंटरमीडिएट रेंज प्लानिंग, ठीक है। तो बहरहाल फिर भी इनको एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। First one is size of the workforce. तो आ, ये आपको बताता है कि आपने कितने एम्प्लॉयज़ या कितने वर्कर्स हायर करने हैं या उनको इस्तेमाल करना है कोई प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए या सर्विसेज के लिए, ठीक है। तो इस बार सर्विसेज साइड से एग्जांपल ले लेते हैं। फ़र्ज़ करें आपकी कंपनी है जो कि सिनेमा चलाती है, ठीक है। तो सिनेमा में कोई टिकट बेचने के लिए भी आपको वर्कर चाहिए होगा, फिर टिकट बेचने के बाद उस कस्टमर को गाइड करने के लिए कि आपने किस हॉल जाना है बंदा चाहिए होगा, फिर हॉल में उन्होंने किस सीट पर बैठना है उसके लिए बंदा चाहिए होगा, ठीक है। फिर और अगर आपने कोई फूड की सर्विसेज देनी है तो ब्रेक के दौरान, तो उसके लिए आपको बंदे चाहिए होंगे, मूवी चलाने के लिए, बंद करने के लिए, तो इसके लिए आपको एक वर्कफोर्स चाहिए होगी, ठीक है। तो इसके साइज़ को मैनेज करना जो है वो Aggregate Planning में डिसीजन होता है उसका, और वो डिसीजन इन आउटपुट्स की बेस पर होता है। इसके अगेंस्ट हमने देखा था कि अगर आपके पास ये तमाम इनपुट्स आ गई हुई हैं, आपको फ़र्ज़ करें पता लग गया है कि साल के इस हिस्से के अंदर मूवीज़ ज़्यादा रिलीज़ होती हैं, ठीक है, तो फिर आप ज़्यादा लोग हायर कर रहे होगे। अगर आपको ये पता है कि साल के इस हिस्से में मूवीज़ आती नहीं है या लोग नहीं आते, ठीक है, या रात की शिफ्ट में आप मूवीज़ ला रहे हैं तो उसके लिए आपको शायद एक आध बंदा ही चाहिए हो, तो फिर आप अपने वर्कफोर्स का साइज़ जो है वो कम कर लेते हैं, वो बंदे फिर आप उतने नहीं हायर कर लेते, या अगर आपने ज़्यादा हायर किए होते हैं तो उनको आप उनसे नौकरी आप वो छुड़वा लेते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से Aggregate Planning में size of the workforce decide हो रहा होता है। फिर आपने एज एन आउटपुट आपको इस प्लानिंग से इन्वेंट्री लेवल्स भी पता लग रहे होते हैं। आप अगर कोई प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं तो आपको एज एन आउटपुट ये पता लग जाता है कि जी मुझे कितना रॉ मटेरियल मैनेज करना है, कितने मुझे अगर कोई फ़र्ज़ करें आइसक्रीम बनानी पड़ रही है तो कितना दूध मेरे पास मेरी जो है वो फैक्ट्री के अंदर होना चाहिए या वेयर हाउस के अंदर होना चाहिए। सिमिलरली और भी बाकी मटेरियल्स, फिर फिनिश्ड गुड्स, अगर तो मैं कोई और ऐसी पंखे बेच रहा हूँ तो क्या पता मैं पहले से कुछ पंखे बना के रखूँ जो एज अ फिनिश्ड गुड्स पड़ी हों, ठीक है, मेरे पास फैक्ट्री में या आउटलेट में, ताकि कल को अगर उसकी डिमांड ज़्यादा बढ़ रही हो तो मैं उसको भी इस्तेमाल कर सकूँ, ठीक है। तो ये इन्वेंट्री लेवल्स जो हैं वही मुझे हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। फिर एज एन आउटपुट प्लानिंग में ये भी मैं मैनेज कर सकता हूँ कि मैंने क्या ये डिमांड जो मेरे पास आई हुई है प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करने की वो मैंने रेगुलर टाइम में करनी है, शिफ्ट अगर मेरी नौ से छः है फैक्ट्री की तो उसी में करनी है या कोई ओवर टाइम लगाना है, काम ज़्यादा है तो मुझे शायद दो तीन घंटे जो है अपने वर्कर्स को एक्स्ट्रा काम कराना पड़े, ठीक है। तो ये भी एज एन आउटपुट जो है इस प्लानिंग के थ्रू डिसाइड होता है। सब कॉन्ट्रैक्शन तो नहीं करनी मैंने, ठीक है, कि आ, मैंने अपनी किसी सिस्टर कंपनी होगी, ठीक है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे किसी और शहर में हम कोई और कंपनी होती है या सिमिलर सॉर्ट ऑफ एक और फैक्ट्री होती है जो कि जिनसे आपका ताल्लुक वास्ता होता है, तो आप उनसे आ, वो प्रोडक्ट्स बना लेते हो, क्योंकि आपको पता है कि आप जितनी भी मशीन्स लगा लो, जितने भी लोग लगा लो, आपके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि आप वो डिमांड जो है पूरी कर पाएँ, तो फिर आप उसको सब कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। ये मैंने इनकी जो है ना हाई लेवल जो है वो डिटेल्स भी लिखी हुई हैं, ठीक है। तो सिमिलरली हमारे पास बैकलॉग्स और बैक ऑर्डर एक ही चीज़ होती है, ठीक है। इसके अगेंस्ट मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था कि कस्टमर्स की अगर डिमांड आती है और आपको पता लग गया है कि ये आप उस वक्त पे नहीं मीट कर पाओगे, तो आप उस कस्टमर से कहते हैं कि आपको ये चीज़ जो है वो इस वक्त में मिलेगी। वो अगला माह हो सकता है या अगले तीन माह हो सकते हैं या अगले छः माह हो सकते हैं, ठीक है। तो बैक ऑर्डर कहलाया जाता है। कस्टमर उसकी पेमेंट कर देता है, लेकिन ये कि उसको वो आइटम या प्रोडक्ट्स या सर्विसेज जो हैं वो बाद में दी जाती हैं, तो उनको बैक ऑर्डर या बैकलॉग्स कहा जाता है। लॉस सेल, लॉस सेल की डेफिनेशन ये है, इसका मतलब ये है कि आपके पास कोई डिमांड आई हुई थी कस्टमर की और वो आप सब कॉन्ट्रैक्शन के थ्रू या फिर रेगुलर टाइम या ओवर टाइम के थ्रू या बैकलॉग के थ्रू आप किसी भी थ्रू जो है वो मैनेज नहीं कर पा रहे, ठीक है, और आपको यकीन है कि ये जो है लॉस्ट हो जाएगी सेल, ये किसी और कंपनी के पास चली जाएगी, ठीक है, और कस्टमर भी वहीं जाएगा, उसी कंपनी को पैसे दे रहा होगा, तो वो लॉस्ट सेल कहलाती है। तो ये वो तमाम के तमाम जो है वो आउटपुट से। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा जी, इसके बाद हमारे पास हैं ये तीन terms, business plan, aggregate plan और मास्टर स्केड्यूल। तो डेफिनेशन देख लेते हैं इनकी और फ़र्क देख लेते हैं। तो बिजनेस प्लान के बारे में कहा जाता है कि are all inputs of aggregate plan. तो ये वो तमाम के तमाम इनपुट्स हैं फॉर Aggregate Planning, तो ये तमाम के तमाम जो हैं वो बिजनेस प्लान कहलाती हैं, ठीक है। Then there is aggregate plan, तो ये all outputs of aggregate plan होती हैं, तो ये तमाम के तमाम आउटपुट्स हैं, ठीक है, ऑफ Aggregate Planning. ये तमाम की तमाम Aggregate Planning कहलाती हैं। हमने ये भी स्टडी किया था कि इसकी और डेफिनेशन है कि आप बेहतरीन तरीके से रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हुए जब डिमांड्स मीट करते हैं तो वो Aggregate Planning होती है, ठीक है। अच्छा, अब ये प्लानिंग जो है ये थोड़ी हाई लेवल होती है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है मास्टर स्केड्यूल। ये भी प्लानिंग है लेकिन ये ज़रा डिटेल्ड प्लानिंग है, ठीक है। इसको, इसका फ़र्क मैं आपको इस एग्जांपल से थ्रू बता देता हूँ। फ़र्ज़ करें आपने डिमांड मीट करनी है, एक लाख गाड़ियाँ बनानी है, ठीक है। तो इस लेवल की जब Aggregate Planning हो रही होती है तो उसमें सिर्फ ये पता है कि एक लाख गाड़ियाँ बनानी है। मास्टर स्केड्यूल में आपको फिर ये तक डिफाइन करना होता है, ये तक प्लान करना होता है कि कौन से टाइप की गाड़ी कितनी बन रही होगी, ठीक है। इसमें स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल्स कितनी होंगी एक लाख में से, सेडान वाली कितनी होंगी, हैचबैक वाली कितनी होंगी, ठीक है। तो कुल मिला के एक लाख की बन रही होंगी, लेकिन ये उनकी टाइप्स की फिर आगे डिफ्रेंसिएशन हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं जी। तो इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक है Aggregate Planning स्ट्रेटजीज। तो हमारे पास ये तीन डिफरेंट टाइप्स की स्ट्रेटजीज हैं, प्रोएक्टिव, रिएक्टिव एंड मिक्स्ड। तो फर्स्ट वन is proactive. इसका मतलब है alter demand to match capacity. तो ऑल्टर का मतलब होता है चेंज करना, तब्दील करना। इसमें आप डिमांड को तब्दील करते हैं ताकि आप उसको मैच कर सकें अपनी कैपेसिटी के साथ। कैपेसिटी का इन simple टर्म्स में मतलब ये है कि आप अपने रिसोर्सेज को, यानी आप अपनी जो मशीन्स इस्तेमाल कर रहे हैं प्रोडक्ट सर्विसेज के लिए, उसके ज़िक्र हो रहा है। वर्कर्स या एम्प्लॉयज़ जो आपने रखे हुए हैं वो भी इसमें आते हैं। आ, वो स्पेस, वो एरिया जहाँ पर आप काम कर रहे हैं उसका ज़िक्र, फिर पैसों का ज़िक्र भी, ठीक है। तो कैपेसिटी का वर्ड जब भी आएगा तो आप इन चीज़ों को मेनली डिस्कस कर रहे होते हैं, ठीक है। तो आप से डिमांड अगर हो रही है फ़र्ज़ करें सौ प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है। अब ये डिमांड या तो आपके लिए वो ज़्यादा हो सकती है, ठीक है, आ, या फिर वो कम हो सकती है, ठीक है। ज़्यादा के केस में आप चाहेंगे कि इसको आप कम कर पाएँ ताकि आपकी जो कैपेसिटी आप उसको मीट कर पाएँ। फ़र्ज़ करें आप चाहते हैं कि इसको आप कम कर लें, पचास कर लें, ठीक है, तो ही मेरे लिए आसान होगा कि मेरे पास वर्कर्स इतने हैं, मशीन्स इतनी है कि मैं आसानी से पचास प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस कर पाऊँगा, ठीक है। या फिर मेरे पास डिमांड जो है ये कम है, ठीक है, मैं इसको ज़्यादा करना चाह रहा हूँ, मैं इसको 150 करना चाह रहा हूँ। ज़्यादा इसलिए करना चाह रहा हूँ कि मेरे पास बंदे ज़्यादा हैं, ठीक है, और वो अंडर यूटिलाइज्ड हैं, ठीक है, उनमें से ज़्यादातर लोग फारिग बैठे रहते हैं, हालांकि मैं उनको सैलरीज दे रहा हूँ, ठीक है, तो मैं डिमांड बढ़ाना चाह रहा हूँ। तो या तो डिमांड कम करनी है या बढ़ानी है, ठीक है, उसके लिए आप प्रोएक्टिव स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं। आप इस तरह के स्टेप्स लेके अपनी डिमांड जो है वो बढ़ा या कम कर सकते हैं, ठीक है। फ़र्ज़ करें प्राइसिंग के थ्रू, ठीक है, आप आ, का रेस्टोरेंट है और उसमें शाम आठ से दस जो है वो काफ़ी रश रहता है, ठीक है, और आपको देखने को मिलता है कि आपके वर्कर्स जो है वो बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, बल्कि ऐसा भी होता है कि कुछ कस्टमर्स को आप सर्व नहीं कर पाते। तो आप क्या करते हैं कि प्राइस उससे जो पिछले घंटे हैं, जिस तरह छः से आठ का टाइम हो गया, उसमें आप डिस्काउंट के साथ जो है, मतलब कम प्राइस के साथ वही प्रोडक्ट्स या आप वो डिश या फूड जो है वो देना शुरू कर देते हैं। तो उससे ये होता है कि कुछ लोग जो कि आठ से दस आ रहे थे वो शायद छः से आठ आना शुरू हो जाएं, ठीक है। तो प्राइस बढ़ा के या कम करके आप डिमांड बढ़ा या कम कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपके प्रोडक्ट की या सर्विस की डिमांड कम है तो आप एड्स से, इश्तिहारात से, रेडियो पर, टीवी पर जो है आप उसकी डिमांड जो है वो बढ़ा सकते हैं, ठीक है। बैक ऑर्डर्स, ठीक है, अगेन हमने जिक्र किया था कि आप कस्टमर से पैसा ले लेते हैं और फिर उसको कमिट करते हैं कि आपको जो है ये चीज़ बाद में डिलीवर कर दी जाएगी। तो इस स्ट्रैटेजी के थ्रू भी आप जो है वो डिमांड ऑल्टर कर सकते हैं, ठीक है, कि अगर आपके पास डिमांड आ गई एकदम से कि आप एक लाख ये चीज़ें प्रोड्यूस करके दें तो आपके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है, तो डिमांड को ऑल्टर करने के लिए आप क्या करते हैं कि आप उस कस्टमर से आ, कहते हैं कि मैं आपको पचास हज़ार जो है वो इस महीने दे दूंगा और उसके बाद अगले पचास हज़ार उस अगले महीने दे दूंगा। तो अगर कस्टमर से एग्री कर जाता है तो आपने ऑल्टर कर दी डिमांड कस्टमर की, हालांकि रही उतनी, लेकिन कम अज़ कम आपने टाइम बाय कर लिया कि आप अपनी कैपेसिटी के थ्रू उसको फिर सर्व कर सकें, ठीक है। Then there is new demand, ठीक है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपकी उस प्रोडक्ट की डिमांड बिल्कुल ही नहीं होती, तो आप कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ यूज़ करते हुए जो है उसकी डिमांड बढ़ा लेते हैं, ठीक है। आप बेहतर तरीके से कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट्स और नीड्स को समझ के कुछ ऐसे फीचर्स प्रोडक्ट्स के अंदर इंट्रोड्यूस करा लेते हैं कि जिसके बाद आपकी उस प्रोडक्ट या सर्विस की डिमांड बढ़ जाती है, लोग और प्रोडक्ट्स छोड़ के आपकी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने लग जाते हैं, ठीक है। तो इससे आप डिमांड बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप जो है डिमांड बढ़ा या कम कर सकते हैं, ठीक है, ताकि आप अपनी कैपेसिटी के साथ उसको मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं।
इसके बाद हमारे पास है रिएक्टिव स्ट्रैटेजी। तो इसमें आप कैपेसिटी को ऑल्टर करते हैं। आप ऊपर जो है प्रोएक्टिव स्ट्रैटेजी में डिमांड को ऑल्टर कर रहे थे, यहाँ पर कैपेसिटी को आप ऑल्टर करते हैं। कैपेसिटी में हमने डिस्कस किया था कि वर्कर्स एम्प्लॉयज़ आते हैं, मशीन्स आती हैं जो कि आपको आउटपुट्स प्रोड्यूस कर रही हैं सर्विसेज और प्रोडक्ट्स की मदद में, या फिर वो एरिया या स्पेस जो कि आप यूटिलाइज़ कर रहे हैं और पैसे भी, ठीक है। तो कैपेसिटी को ऑल्टर करना, डिमांड आपकी एक ही तरह की रहती है, ठीक है। फ़र्ज़ करें आपसे कहा जा रहा है कि सौ प्रोडक्ट्स या सर्विसेज प्रोड्यूस करें, अब इसके अगेंस्ट या तो आपकी कैपेसिटी कम होगी, ठीक है, कम तभी होगी या तो आपके पास मशीन्स कम होगी, जगह कम होगी या वर्कर्स कम होंगे। तो कहा जा रहा है कि आप उस पर मेहनत करके उनको बढ़ाएं ताकि वो इसको मैच करे। या अगर आपको लग रहा है कि आपके पास वर्कर्स ज़्यादा हैं, ठीक है, आपके पास इतनी कैपेसिटी है कि आप एक सौ पचास प्रोडक्ट्स या सर्विसेज प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो बेहतर ये है कि आप वो ज़्यादा ना प्रोड्यूस करें, आप अपने उन बंदों को जो है उस कैपेसिटी को कम कर लें, ठीक है। तो उसको ऐसे कम किया जा सकता है कि आप उनको रिज़ाइन करा दें उनसे, ठीक है, या उनको स्लैक टाइम मतलब उनको ट्रेनिंग में भेज दें कि उनकी स्किल्स इम्प्रूव हों, ठीक है। या अगर आपको लग रहा है कि डिमांड इतनी है कि आपके पास कैपेसिटी कम है तो आप उन्हीं वर्कर्स से ओवर टाइम लगा लें, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि डिमांड ज़्यादा और कैपेसिटी कम है, ठीक है, तो आप बंदे ज़्यादा हायर कर लें, ठीक हो गया। या फिर आपको अगेन लग रहा है कि डिमांड जो है वो ज़्यादा है और आपके पास कैपेसिटी कम है, तो फिर आप ओवर टाइम के अलावा पार्ट टाइम वर्कर्स भी हायर कर सकते हैं, कुछ और लोग ऐसे टाइम में हायर कर सकते हैं जो कि आपकी हेल्प कर सकते हैं प्रोडक्ट्स या सर्विसेज में, ठीक है। आ, इसके अलावा आप इन्वेंट्रीज़ को भी बेहतर तरीके से मेंटेन कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस आपको लग रहा है कि डिमांड जो है वो एक ऐसे टाइम में कम है, तो आप प्रोडक्ट्स उसी पेस से उसी मिकदार में प्रोड्यूस करते रहें, उनको अपनी इन्वेंट्री में रखें, ठीक है। जब उसकी डिमांड आपको लग रहा हो कि बढ़ गई है तो आप उसी पुरानी इन्वेंट्री को इस्तेमाल करते हुए वो आप बेच दें, ठीक है। लास्ट हमारे पास है सब कॉन्ट्रैक्टिंग। अगर आपको लग रहा है कि डिमांड इतनी है कि आप ओवर टाइम भी कर लें, पार्ट टाइम भी कर लें, ठीक है, आप ये डिमांड नहीं मीट कर पाएंगे, तो फिर आप सब कॉन्ट्रैक्टिंग कर लें किसी सिस्टर कंपनी को, ठीक है, आप या किसी और ऐसी कंपनी को जो कि सिमिलर नेचर का काम करती है, आप उनसे काम करा लें, ठीक है, और कस्टमर को वो प्रोडक्ट्स या उनकी डिमांड जो है मीट कर लें। लास्ट हमारे पास है मिक्स्ड स्ट्रैटेजी। तो ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन होती है, ठीक है। कहीं पर आपको लगता है कि आपने कैपेसिटी ऑल्टर करनी होती है तो आप कैपेसिटी ऑल्टर कर लेते हैं डिमांड को मीट करने के लिए, या आपको कहीं पर लगता है कि आपने डिमांड जो है ऑल्टर करनी है कैपेसिटी को मीट करने के लिए, तो आप वो कर लेते हैं। जो आपको बेस्ट लगता है किसी मौके पर, तो कभी आप इसको फॉलो करते हैं, कभी इसको फॉलो करते हैं, तो मिक्स एंड मैच होता है दोनों का, ठीक हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। ये तो इसके बाद हमारे पास लिखा हुआ है कि जो डिमांड को ऑल्टर करने की ऑप्शंस थी, ठीक है, ये वाली, ठीक है, ये कदरे आसान है और कम टाइम लेती हैं बमुकाबला कैपेसिटी को ऑल्टर करने वाली ऑप्शंस के, ठीक है। तो अगर आपने डिमांड को अल्टर करना है तो ये जल्दी भी हो जाएंगी और आसानी से हो जाएंगी। फ़र्ज़ करें आपने प्राइस चेंज करनी है किसी प्रोडक्ट या सर्विस की तो वो रातों रात हो सकती है। अगर आपको बंदा हायर करना है तो उसके लिए ऑब्वियसली आपने पहले ऐड देना होगा, फिर स्क्रीनिंग होगी, शॉर्ट लिस्टिंग होगी, इंटरव्यूज़ होंगे, ठीक है, फिर सैलरी ऑफर की जाएगी, तो एक टाइम लगेगा इसको। तो अगेन ये ये सारी एक्टिविटीज़ ऐसी हैं कि इस पर आपको टाइम लगेगा, इस पर आपको इतना टाइम नहीं लगेगा। तो ये पॉइंट कहने का मकसद है इसका, ठीक है। लास्ट ही लिखा हुआ है कि ऑर्गेनाइजेशन को इन दो फैक्टर्स का लाज़मन ख्याल रखना चाहिए अगर वो कोई भी स्ट्रैटेजी सेलेक्ट करना चाह रहे हैं। तो एक है हमारे पास कंपनी या कॉर्पोरेट पॉलिसी। पॉलिसीज़ का मैंने आपको ऑलरेडी जिक्र किया था कि ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस, कुछ डूज एंड डोंट्स होते हैं जो कि कंपनी डिफ़ाइन करती है। कुछ कंपनी नहीं पसंद करती कि वो सब कॉन्ट्रैक्टिंग करें, ठीक है, या पार्ट टाइम वर्कर्स हायर करें, या फिर आ, वो ओवर टाइम करें, ठीक है, या कुछ कंपनीज इवन ये भी नहीं पसंद करती कि लोगों को निकाला जाए, ठीक है। तो आ, आपने उन कंपनी जिसमें आप काम कर रहे हैं, जिसके लिए आप ये स्ट्रैटेजी बना रहे हैं या प्लानिंग कर रहे हैं, उनकी कंपनी की पॉलिसी को मद्देनज़र रखते हुए आपने कोई स्ट्रैटेजी सेलेक्ट करनी है, ठीक है। ऐसा ना हो कि आप कोई ऐसी स्ट्रैटेजी सेलेक्ट कर लें जिसमें आपको किसी पॉइंट से मना किया हुआ है और उस प्लानिंग में आप वही काम कर रहे हो, ठीक है। सिमिलरली कॉस्ट को भी आपने देखना है, ठीक है। आपने कोई ऐसी स्ट्रैटेजी चुन ली जिसमें आपसे कहा जा रहा है कि आप रॉ मटेरियल बहुत ज़्यादा लेके एक बार रख लें और आपके पास पैसे इतने ना हो कि उस ड्यूरेशन में ईयर की आप इतनी कॉस्ट खर्च करके रॉ मटेरियल ले लें, ठीक है, तो कॉस्ट के भी कंस्ट्रेंट्स हो सकते हैं। तो इन दो पॉइंट्स का कहा गया ख़ासतौर पर आपने जिक्र किया गया है कि आपने ख्याल रखना है इनका। और आपको ये दो पॉइंट्स अगर आपको याद हो, हमने जब पांच इनपुट्स पढ़े थे, ठीक है, जो हमने Aggregate Planning की स्ट्रेटजी जब डिस्कस कर रहे थे तो उनमें भी इन दो का जिक्र था, ठीक है। तो ये था जी ओवरऑल हमारा लेक्चर नंबर 29। उम्मीद है आपको बेहतर तरीके से समझ आया होगा। अगर समझ आया तो चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स भी लाजमन दीजिएगा। Thank you for watching this video.